लेकिन मेडम यह सरकार कर रही है कि हम दो डिजिटल इंडिया बनाएंगे इसको और आप कहे रहे हैं कि इंडिया बनाने का जो सरकार का सपना है वो कैसे पूरा होगा मैं आपी के माध्यम से पूछना चाहूंगी कि क्या सभी गाओं में बिजली पहुँच गई क्या सारे गाओं में सड़के बन गई क्या एजूकेशन पे सरकार ने पहले काम किया यहां तो लाको स्कूल बंद कर दिये गए हैं मैं खाली यूपी की बात क अब यह जहां पढ़ाई ही ना हो आठवी तक का बच्चा जब पास ही नहीं किया जाएगा सिर्फ पास कर दिया जाता है बिना एक्जाम लिए बिना एजूकेशन के तो वो डिजीटल इंडिया कहां से बनेगा वो कंप्यूटर चलाना सीख पाएगा क्या आप खुद ही सो वहां पर सारे बच्चे के सभी के बच्чесलों में जाते हैं तो इनका धरशाई हो गया तो सरकार को पहले ऐसे कदम उठाने चाहिए जिसके देश का जो नचला तबगा है वो भी कम से कम बराबर ही में तबी तो सारी बाते 여्माना जाएगा ना कि देश प्रगति कर रहा है द प्रगति होती है कि हाँ देश ने प्रगति की लेकिन आज प्रगति का मावल देखें तो एक अभी एक हर्याने से जड़ जड़ उस एक गाउं से एक विस्व सुंद्री बनी है और आज तो लड़कियां आई-एस और पिसीएस बन नहीं है तो तरक्की तो हो रही है ना तरक् सब्सक्राइब बेटकर जीक्या जो हिंदू कोट बिल उन्होंने महिलाओं को दिया आज जो इतनी सारी महिलाओं मैं जो आपके सामने बैटके बोल रही हूं इसके पीछे भी बाबा साब का हाथ है वरना महिलाओं की जो सिती इस देश में रही वो शायद किसी दुनिया के किसी देश में नहीं थी इतना उसे नीचा दोयम दर्जा दिया गया तो महिलाओं की सिती क्योंकि हिंदू कोट बिल आने के बाद काफी सुदरी है माबाप को भी लग रहा है कि जैसे अगर वो बेटें उपे ध्यान देते हैं तो परिवार प्रगति करता है इसी प्रकार अ उने आगे बढ़ने के मौके देते हैं तो वो भी देश में माबाप का तो करती है देश का नाम रोशन करती है